हेलो फ्रेंड्स, class 8 से अपना नया लेक्चर स्टार्ट करते हैं। चैप्टर चल रहा है हमारा comparing quantities. लास्ट लेक्चर में इसकी फर्स्ट एक्सरसाइज 8.1 कंप्लीट हुआ था। स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 8.2। मैं अपनी बुक से क्वेश्चन पढ़ता हूं, आप अपनी बुक से पढ़ें, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, ध्यान से पढ़िएगा कि क्वेश्चन काफी टफ है। कह रहा है a man got a 10% increase in his salary, मतलब एक आदमी की जितनी भी सैलरी थी उसमें 10% ज्यादा हुई, मतलब उसकी सैलरी 10% बढ़ गई। उसकी वजह से if his new salary is 1,54,000 और 10% बढ़ने के बाद उसकी टोटल सैलरी हमें दी है। हमसे कह रहा है फाइंड his original salary, तो एक्चुअल में उसकी कितनी ओरिजिनल सैलरी थी वो निकालना है। है बहुत आसान, लेकिन ध्यान से समझने वाला चीज है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1, लेट, ध्यान से समझिएगा, original salary be rupees x। मान लीजिए बढ़ने से पहले उसकी ओरिजिनल सैलरी x थी, कितना परसेंट बढ़ी है, 10%, तो लिखेंगे परसेंटेज इंक्रीज, ध्यान से समझिएगा, इन सैलरी, ये कितना बढ़ा है, 10%। लेकिन मैं आपसे कहूं कि ये 10% एक्चुअल में कितना है, तो कैसे निकालेंगे? तो ऑब्वियसली बात है, परसेंट हटाने के लिए क्या करते हैं, अपॉन 100। अब 10% किसका बढ़ा, ओरिजिनल सैलरी का। ओरिजिनल सैलरी कितनी है, x, तो टोटल आपकी जो सैलरी बढ़ गई वो हो गई x upon 10। तो कुल कितनी हो गई भाई, जितनी पहले थी प्लस जितनी बढ़ गई। ऐसे मान लीजिए कि आपकी 1000 रुपए सैलरी थी और उसमें हमने 100 रुपए बढ़ा दिए, तो कुल सैलरी कितनी हुई भाई, 1000 तो पहले ही थी, 100 और बढ़ गई, 1100 रुपए हो गई। तो देखो x तो पहले ही थी, बढ़ी कितनी, 10%। 10% को मैंने रुपीज में चेंज कर दिया, 10% ऑफ इनिशियल सैलरी कितना हो गया, x upon 10। तो लिखेंगे टोटल सैलरी कितनी हो गई। अब न्यू टोटल सैलरी भी लिख सकते हैं, कितना, पहले जितनी थी अब जितनी बढ़ गई। एलसीएम लीजिए कितना आया, ये आया 10x plus x, तो 11 अपॉन 10 x आपकी टोटल सैलरी है जो बढ़कर आई है। लेकिन बढ़कर कितनी सैलरी आई है वो क्वेश्चन में हमें पहले दी हुई है, कितनी, 1,54,000। तो पक्की बात है ये सैलरी और जो रुपीज में सैलरी क्वेश्चन में गिवन है वो दोनों बराबर है। बस क्या करना है, इक्वेट कर दीजिए। According to question 11x upon 10 is equal to 1,54,000 कि जो सैलरी पहले थी अगर उसमें मैंने बढ़ी हुई सैलरी को जोड़ा तो 11x upon 10 आ गया, और बढ़ी हुई सैलरी क्वेश्चन में पहले दी हुई है 1,54,000। बस सॉल्व कर लेंगे। अब x की वैल्यू कैसे निकलेगी, जो x के साथ मल्टीप्लाई में वो इधर जाके डिवाइड हो जाएगा और जो डिवाइड में वो उधर जाके मल्टीप्लाई। तो 154000 इंटू 10 और अपॉन 11। तो देखिए 11 1 11, 4 बच गया, 11 4 44, 3 0 और 1 0, ये रहा टोटल हमारे पास। तो कुल मिलाकर उसकी जो ओरिजिनल सैलरी थी वो थी 1,40,000। ध्यान रखिएगा जो ओरिजिनल सैलरी है 1,40,000, 10% बढ़ गई और कुल मिलाकर कितनी हो गई 1,54,000। क्वेश्चन में था ये था, क्वेश्चन में हमसे फाइंड आउट करवा रहा है कि ओरिजिनल सैलरी कितनी थी, ओरिजिनल सैलरी को एक्स लिया गया है, तो आंसर आया 1,40,000। क्वेश्चन फिनिश हुआ। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 पढ़ता हूं मैं। क्वेश्चन नंबर 2 कह रहा है कि on Sunday 845 people went to the zoo. ठीक है, संडे को 845 पीपल जू देखने गए। ऑन मंडे ओनली 169 पीपल वेंट, मतलब मंडे को सिर्फ 169 लोग ही देखने गए। तो what is the percentage decrease in the people visiting the zoo on Monday, तो कितना परसेंट लोग कम गए। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, आराम से निकालते हैं, समझिए पहले। तो number of peoples visited on Sunday, तो पहले चेक करते हैं कि कुल संडे को पहले कितने लोग गए थे। तो संडे को गए थे 845। ठीक है, फिर चेक करते हैं मंडे को कितने गए। तो number of people visited the zoo on Monday, Monday को हमारे पास टोटल लोग गए 169। तो कितने परसेंट कम गए, तो परसेंट निकालने से पहले ये तो निकालो कि नंबर ऑफ पीपल कितने कम गए। तो ऑब्वियसली बात है 845 अगर संडे को गए हैं और 169 रह गए मंडे को, तो कुल कितने लोग कम हो गए, तो लिखेंगे डिक्रीज इन विजिटर्स। और कितने विजिटर्स कम हो गए, 845 में से माइनस कर दीजिए 169, तो कितना आएगा, 15 में से 9 गया 6, 3 रह गया तो 13, 13 में 6 किया ये गया 7, और 7 में से 1 गया 6, तो कुल 676 लोग कम गए। हमें क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि what is the percentage decrease in the people visited the zoo on Monday, तो मंडे को कितने परसेंट लोग कम जू पहुंचे। तो देखो परसेंटेज कैसे निकालते हैं, तो परसेंटेज डिक्रीज, ध्यान से समझिएगा, कितने लोग कम गए, 676 कम गए। कितने लोग टोटल थे ओरिजिनल, ओरिजिनल कितने थे, ओरिजिनल हमेशा ध्यान रखना 845 ही होंगे, इंटू 100, 100 को परसेंटेज में चेंज करने के लिए हमेशा 100 से मल्टीप्लाई करते हैं। ये बात हमने आपको फर्स्ट एक्सरसाइज में बताई है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा जितने लोग कम गए अपॉन ओरिजिनल, ओरिजिनल हमेशा वो वैल्यू होती है जो ज्यादा वाली होती है, ध्यान रखना, ज्यादा वाली जो पहले हो गया होता है काम वही ओरिजिनल होता है, इंटू 100। बस इसको अब सॉल्व करना है कैलकुलेट करके, ये सॉल्व कर लीजिए, सॉल्व क्या क्या आ रहा है 80%, मतलब संडे से मंडे में 80% लोग कम विजिट किए जू को। ठीक है, क्वेश्चन फिनिश हो गया। ध्यान रखना है कैसे निकालते हैं परसेंटेज डिक्रीज, जितने लोग कम हुए अपॉन जितने ओरिजिनली पहले गए थे, ओरिजिनली पहले 845 लोग गए थे, 845 परसेंटेज में चेंज करना है इसलिए 100। ठीक है, तो आंसर आया 80%, 80% लोगों ने मंडे को कम जू विजिट किया। ठीक है, क्वेश्चन फिनिश हुआ। चलिए टर्न है क्वेश्चन नंबर 3 का, मैं अपनी बुक से पढ़ता हूँ। क्वेश्चन कह रहा है a shopkeeper buy 80 articles for 2400 rupees. चलिए ठीक है, बाय मतलब सीपी, तो सीपी ऑफ 80 आर्टिकल्स, कितना हो गया, 2400 रुपीज दिया है। जब भी आपको सीपीएसपी वाला क्वेश्चन हो तो हमेशा एक आर्टिकल की वैल्यू निकालें, बात SP की चल रही हो या बात सीपी की, ठीक है। तो सीपी ऑफ 80 आर्टिकल्स दिया है, सीपी ऑफ वन आर्टिकल तो कितना होगा, 2400 डिवाइडेड बाय 80। भाई अगर 80 चीजों की कीमत 2400 रुपए तो एक की कितनी होगी, कम ही होगी ना, कम के लिए डिवाइड कर लेते हैं, तो 0 से 0 गया, 8 3 से 24, तो हमें पता चला कि एक आर्टिकल की सीपी आ गई 30 रुपए, मतलब एक आर्टिकल को 30 रुपए में खरीदा गया। क्वेश्चन का अगला पार्ट देखिए, and sells them at a profit of 16% और 16% के प्रॉफिट पे बेचा गया। ध्यान रखना 80 आर्टिकल को बेचने में उतना प्रॉफिट हुआ और एक आर्टिकल को बेचने में भी उतना ही प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट सेम रहता है हमेशा, ठीक है। तो प्रॉफिट आपको कितना हुआ, 16% का, लेकिन ये 16% रुपीज में कितने होंगे, तो ठीक है, हमेशा प्रॉफिट या लॉस हमेशा सीपी पर निकलता है, सीपी अपने को पता है, तो इसको पहले रुपीज में निकाल लेते हैं कि 16% एक्चुअल में होंगे कितने, तो 16% ऑफ सीपी जो है 30 रुपीज, तो 0 से 0 चला गया, 16 3 48 अपॉन 10, तो कुल मिलाकर आपको एक पर, मतलब आपको एक आर्टिकल पर टोटल 4 रुपए 80 पैसे का फायदा हुआ, 4 रुपीज 80 पैसे का। हमें क्या कह रहा है, find the SP of one article, SP निकालना है, तो बस फॉर्मूला क्या होता है प्रॉफिट का, प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है SP माइनस सीपी। प्रॉफिट कितना है हमारा 4.8, SP तो आंसर में ही चाहिए अपने को, और सीपी एक आर्टिकल की बात कर रहे हैं, हमेशा ध्यान रखना 30 माइनस का 30 इधर आके प्लस हो जाएगा, तो 4.8 प्लस 30 is equal to SP। तो टोटल SP कितना आ गया, जोड़ो, ये हो गया 34 रुपीज और 80 पैसा। मतलब जो आर्टिकल आपने एक 30 रुपए का खरीदा था उसको आपने कितने का बेचा, 34 रुपीज 80 पैसा का, उसकी वजह से आपको कितना फायदा हुआ था, 16% का। तो फाइनल आंसर आया SP of one article 34 rupees 80 पैसे। क्वेश्चन फिनिश हुआ। चलिए टर्न है क्वेश्चन नंबर 4 का, मैं पढ़ता हूं अपनी बुक से कि the cost of an article is 15,500। Cost of an article मतलब सीपी, तो सीपी ऑफ वन आर्टिकल वो दिया 15,500 रुपए, तो सीपी ऑफ वन आर्टिकल है 15,500 and 450 were spent on its repair. Money spent on repair कितने पैसे, 450 रुपए। ध्यान रखना जो रिपेयर में या ओवरहेड एक्सपेंसेस में या आने ले जाने में किसी चीज के ऊपर पैसा खर्च किया जाता है वो हमेशा उसकी सीपी में ही ऐड हो जाता है। अब मैं लिखूंगा टोटल सीपी ऑफ आर्टिकल कितना हो जाएगा, 15,500 रुपए में ये 450 रुपए ऐड हो जाएंगे, तो टोटल हो गया 15,950 रुपीज। तो टोटल सीपी उस आर्टिकल की मानी जाएगी 15,950 रुपए। उसकी एक्चुअल सीपी में वो रिपेयर वाले प्राइस जोड़ दिए गए। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। If it is sold at a profit of 15%, अगर 15% के प्रॉफिट पे उसे बेच दिया गया है, चलिए ठीक है, प्रॉफिट कितना 15%। लास्ट क्वेश्चन उन्होंने आपसे कहा था कि 15% आपको हमेशा रुपीज में जोड़ने पड़ेंगे, और प्रॉफिट हो या लॉस हो दोनों सीपी पर ही निकलता है। सीपी आपके पास टोटल है तो 15% किसका, हमेशा आपके सीपी का। और ये अपॉन में क्यों 100 चला गया, क्योंकि परसेंट तो आपको क्वेश्चन में दिया है, आप तो फ्रैक्शन में चेंज कर रहे हो, तो फ्रैक्शन में चेंज करोगे तो डिवाइड बाय 100 और परसेंट में चेंज करोगे तो मल्टीप्लाई बाय 100। ठीक है, परसेंट दिया था तो पहले 15 बाय 100 लिखा, फ्रैक्शन चेंज किया, और ये हम 15% किसका निकाल रहे हैं, सीपी का। अब इसे सॉल्व कर लेते हैं, 2392.50 पैसा। ठीक है, ये आ गया टोटल प्रॉफिट। सीपी अपने को पता है। देखो क्वेश्चन में फाइंड क्या करना है, find the SP of the article. बिल्कुल पीछे वाला क्वेश्चन ही है। तो प्रॉफिट का फॉर्मूला लगाते हैं। प्रॉफिट का फॉर्मूला था SP माइनस का सीपी। प्रॉफिट कितना है, ये रहा 2392.5 is equal to SP तो निकालना है माइनस सीपी, सीपी आपका 15,950, इसको उधर ले आइए, कितना आएगा 2392.5 plus 15,950 is equal to SP। बस इसे जोड़ लेते हैं, आ गया आपका फाइनल आंसर 18,342.50 पैसे। तो total SP of the article आ गया 18,342.50 पैसे। हो गया क्वेश्चन पूरा। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 5। मैं अपनी बुक से पढ़ता हूँ। अब VCR and TV were bought for rupees 8,000 each, मतलब टीवी खरीदा गया, वीसीआर खरीदा गया और दोनों की कीमत है 8,000 रुपए। चलिए एक कॉलम बना लेते हैं, ज्यादा आसान रहेगा समझना। यहाँ लिखा मैंने वीसीआर और यहाँ लिखा मैंने टीवी, और दोनों की सीपी कितनी है 8,000 रुपीज। कॉलम बना के सॉल्व कीजिएगा, आपको हमेशा क्वेश्चन आसान रहेगा सॉल्व करना है। ठीक है, तो दोनों की सीपी दी है 8,000। कह रहा था shopkeeper made a loss of 4% on the VCR. Okay, यहाँ पर लॉस हो गया 4% का, ध्यान रखिएगा इस परसेंट को पहले रुपीज में भी चेंज करना पड़ेगा। और गेन हुआ 8% का ऑन the TV और प्रॉफिट हो गया 8% का ऑन the TV, तो इसको भी पहले रुपीज में चेंज करते हैं। तो लॉस परसेंट हो या प्रॉफिट परसेंट हो, दोनों ही सीपी पर निकाले जाते हैं और दोनों की सीपी मुझे पता है। तो ये लॉस रुपीज में कितना हो गया 4/100, परसेंटेज तो है ना, हटाने के लिए क्या करते हैं अपॉन 100 इंटू 8,000। तो देखो कुल मिला के कितने रुपए का लॉस हो गया 830 रुपीज का। ठीक है, ऐसे ही यहाँ प्रॉफिट निकालते हैं तो 8% ऑफ 8000, ये कैंसिल आउट हो गया, 8 8 64, तो कुल मिला के प्रॉफिट कितना हुआ 640 रुपीज का। सीपी आपके पास है, लॉस आपके पास है, सीपी आपके पास है, प्रॉफिट आपके पास है। क्या चीज निकालने के लिए रह गया? SP निकालने के लिए रह गया। तो लॉस का फॉर्मूला होता है सीपी माइनस SP, ऐसे ही प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है SP minus का सीपी। लास्ट क्वेश्चन हमने किया भी था ये वाला फॉर्मूला। तो चलिए यहाँ से अपना SP निकालते हैं। लॉस कितना हुआ 320 रुपीज का, सीपी कितना है 8000 माइनस का SP, माइनस का SP इधर ले पॉजिटिव हो जाएगा, 320 उधर ले जाइए, तो SP आ गया 8000 माइनस का 320। चलिए माइनस कीजिए, 0 में 0 गया 0, तो 10 में से 2 गया 8, 9 में से 3 गया 6 और यहाँ रह गया आपके पास 7। तो टोटल SP आया 7680 रुपीज। यहाँ देखिए तो प्रॉफिट कितना हुआ 640 रुपीज का, SP निकालना है माइनस सीपी 8000, 8000 को उधर ले आइए, 640 plus 8000 is equal to SP। तो टोटल SP कितना आ गया, ये आ गया 8640 रुपीज। अब हमें क्या निकालना है पहले वो देख लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है find the gain और the loss percent on the whole transaction. कुल मिला के आपको फायदा हुआ या लॉस हुआ पूरे ट्रांजैक्शन पे। तो चलिए उसके लिए मुझे क्या चाहिए, टोटल सीपी चाहिए अपने ट्रांजैक्शन का और टोटल SP चाहिए। तो देखो ध्यान से जरा, सबसे पहले टोटल सीपी की बात करते हैं। 8000 प्लस 8000 कुल मिला के दोनों चीजें कितने में खरीदी गई, 16,000 में खरीदी गई। अब देखो दोनों चीजें बेची कितने में गई, तो टोटल निकालते हैं एसपी, तो जोड़ लो जरा 7680 में ऐड कर दो 8640, अभी पता जाएगा फायदा हुआ क्या नुकसान, 13 और 8 और 8 16। तो कुल मिला के दोनों चीजें 16,000 में खरीदी गई थी और बेची कितनी गई 16,320 रुपए में। तो पक्की बात क्या हो गया, फायदा हो गया आपको, गेन हो गया, प्रॉफिट हो गया। तो गेन कैसे निकलता है, ये निकलता है SP माइनस सीपी। तो 16,320 में बेचा गया माइनस 16,000 में खरीदा गया था, तो कुल मिला के कितने रुपए का फायदा हुआ, 320 रुपए का। लेकिन क्वेश्चन में हमसे कह रहा है फाइंड इट्स परसेंट। प्रॉफिट हुआ है तो प्रॉफिट परसेंट निकालिए, लॉस हुआ है तो लॉस परसेंट निकालिए। तो गेन परसेंट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है गेन अपॉन सीपी और इंटू 100। गेन हुआ 320 रुपए का, सीपी कितना है टोटल 16,000 रुपए और इंटू 100, दो जीरो से दो जीरो चला गया, ये सिंगल जीरो चला गया, 16 2 32। तो कुल मिला के पूरे ट्रांजैक्शन पर आपको 2% का हुआ प्रॉफिट। अब एक बार क्वेश्चन को फिर समझते हैं। 8,000 में वीसीआर खरीदा गया था, 4% को लॉस हुआ, उस परसेंट को मैंने पहले रुपीस में चेंज किया, वो कैसे, 4% ऑफ the CP, कितना आ गया 320 रुपए आ गया। अब सीपी है, लॉस है, तो लॉस का फॉर्मूला लगाया सीपी माइनस SP, और वहां से मैंने अपना SP निकाल लिया कि वो वीसीआर जो 8,000 में खरीदा गया वो 7,680 रुपए के लॉस में बेचा गया। उसी तरह से टीवी को 8,000 में खरीदा, 8% का हुआ था प्रॉफिट, उस प्रॉफिट को पहले मैंने रुपीज में चेंज किया, कैसे, प्रॉफिट अपॉन 100 इंटू सीपी, ठीक है। फिर वहां से प्रॉफिट का फॉर्मूला लगाया, SP माइनस CP, सारी वैल्यू इंसर्ट करी और SP निकाल लिया। अब हमसे मांग रहा था कि पूरे ट्रांजैक्शन पे फायदा हुआ या नुकसान, फायदा हुआ तो फायदा परसेंट निकालिए, लॉस हुआ तो लॉस परसेंट निकालिए। तो टोटल सीपी निकाला, कुल मिला के दोनों चीजें कितने की खरीदी गई, 16,000 की, और कुल मिला कितने की बेची गई, 7680 और 8640 को ऐड कर दिया, तो कुल मिला के 16,320 रुपए की बेची गई। तो पक्की बात है 16,000 में खरीद के लाए, 16,320 में बेची, तो 320 रुपए का फायदा हो गया, वो 320 रुपए आ गए। फिर गेन निकाल लिया, गेन परसेंट निकालना है, formula gain upon CP into 100, gain 320 का, सीपी टोटल कितना 16,000 इंटू 100, काट पीट के 2% आंसर आ गया। तो टोटल ट्रांजैक्शन पे हमें 2% का फायदा हुआ। शानदार क्वेश्चन था, अच्छे से इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 का टर्न है, मैं अपनी बुक से पढ़ता हूँ। कह रहा है कि during a sale a shop offered a discount of 10% on the mark price of all the items, ठीक है। कुछ भी खरीदिए, मार्क प्राइस मतलब जो एमआरपी है उस पर 10% का डिस्काउंट मिलेगा ही मिलेगा। What should a customer had to pay for a pair of jeans marked at 1450, मतलब दो जीन्स का डायरेक्ट प्राइस आपको 1450 रुपए दिया हुआ है, जिसपे 10% डिस्काउंट मिलेगा। और टू शर्ट मार्क्ड एट 850 ईच, दो शर्टें खरीदी लेकिन एक शर्ट 850 की है, तो दो शर्ट कितने की होंगी, फिर डिस्काउंट निकालेंगे 10% का और फिर सॉल्व करेंगे। तो चलो देखते हैं, दो पार्टीशन करते हैं। पहले यहाँ लिखते हैं मैं पहले जीन्स, ठीक है, और यहाँ लिखता हूं मैं शर्ट। अब सीपी ऑफ टू जीन्स, तो डायरेक्टली दो जीन्स की सीपी देखो कितनी दी हुई है आपको, 1450, ठीक है। ऐसे ही आपको सीपी ऑफ टू शर्ट्स, लेकिन ध्यान रखना लिखा हुआ है 850 ईच, एक 850 की है, तो फिर दो कितने की हो जाएगी, ये हो गया आपके पास 8 3 16 1 17, कुल मिला के 1700 रुपए की दोनों हुई। लेकिन जितना भी उनका मार्क्ड प्राइस है, मतलब ये जितनी भी सीपी उस पर लिखी हुई है उस पर 10% डिस्काउंट मिल रहा है, तो ठीक है डिस्काउंट 10% का, लेकिन 10% को रुपीज में चेंज करना पड़ेगा। कैसे करते हैं, 10% आने के लिए अपॉन 100 और इंटू 1450। तो देखो कितने रुपए का डिस्काउंट मिला आपको, आपको टोटल जीन्स पर डिस्काउंट मिला 145 रुपीज का। डिस्काउंट के बाद आपको जीन्स कितने की पड़ी दोनों, तो टोटल आपके पास पड़ी 1450, तो उसका मार्केट प्राइस ही था, 145 माइनस कर दीजिए उसमें से, तो कुल मिला के देखिए आपके पास कितना आया, माइनस करके आ रहा है 1305 रुपए, ठीक है। अब यहाँ आते हैं, डिस्काउंट तो यहाँ पर भी आपको 10% का ही मिला है, तो 10% ऑफ what, 10% of टोटल जो मार्क्ड प्राइस है। तो ये लीजिए, कुल मिलाकर कितने आए 170 रुपए। तो कुल हमारे पास सीपी कितनी हो गई 1700 रुपए तो मार्क्ड प्राइस था, 170 रुपए का discount मिल गया, तो कुल मिला के तो हमारे पास पड़े ये 1530 रुपए की। तो कुल मिलाकर कस्टमर को कितने पैसे देने पड़े, तो customer had to pay after discount कितना, 1305 रुपए प्लस 1530 रुपए, तो जोड़ दीजिए तो 5 3 8 और 2, तो 2835 रुपए टोटल देने पड़े कस्टमर को दो जीन्स और दो शर्ट के। क्वेश्चन फिनिश हुआ। चलिए टर्न है क्वेश्चन नंबर 7 का। कह रहा है a milkman sold two of his buffaloes for 20,000 each, मतलब एक मिल्कमैन ने अपनी दोनों बफेलोस को बेचा 20,000 ईच के हिसाब से, मतलब दोनों बफेलोस को 20-20 हजार का बेचा। तो चलिए कॉलम बनाते हैं, यहाँ लिखते हैं फर्स्ट बफेलो, ठीक है, और यहाँ लिखते हैं सेकंड बफेलो, ठीक ना। तो पहले की SP कितनी है 20,000 और दूसरे की 20,000, मतलब दोनों को ही 20-20 हजार में बेचा गया है। आगे देखिए क्या कह रहा है, ऑन वन he gain 5%, पहले को बेचने पर उसे 5% का गेन हुआ, and the other at a loss of 10%, लेकिन दूसरे को बेचने पर उसे 10% का लॉस हुआ। तो क्या है, फाइंड his overall gain और लॉस। चलिए गेन परसेंट से पहले गेन निकालेंगे, लॉस परसेंट से पहले लॉस निकालेंगे, तो ये तो परसेंट में दिया है ना, लेकिन एक प्रॉब्लम है, ध्यान रखिएगा, गेन परसेंट निकालना हो रुपीस में या लॉस परसेंट, वो हमेशा सीपी पर निकलता है। अब सीपी तो क्वेश्चन में है ही नहीं, तो मैंने क्या करा, मान लिया कि कॉस्ट प्राइस रही होगी x रुपए। हमेशा ध्यान रखना लॉस या गेन अगर आप रुपीस में निकाल रहे हो तो वो हमेशा सीपी पर निकलता है। तो चलिए गेन को रुपीस में निकालिए, तो 5% ऑफ what, of CP. तो ये आ गया आपके पास काट पीट के टोटल गेन रुपीस में आया x upon 20 rupees. तो एक चीज का ध्यान रखो, गेन का फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है SP minus CP। अब देखो इसमें क्या क्या चीजें गिवन है। गेन जी हाँ बिल्कुल मैंने निकाल लिया x upon 20, SP ये लीजिए क्वेश्चन में दिया है 20,000 माइनस सीपी, सीपी को मैंने लिया है x। इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है, ध्यान रखिएगा हमेशा गेन परसेंट को रुपीस में निकालना हो या लॉस परसेंट को रुपीस में निकालना हो तो वो हमेशा निकलेगी सीपी पर। अगर सीपी क्वेश्चन में नहीं गिवन है तो पहले उसे लेट लेना पड़ेगा, ठीक है। दोनों x एक तरफ ले आइए, तो x upon 20 plus x is equal to 20,000, LCM लीजिए, 20 एलसीएम आ गया तो x plus 20x is equal to 20,000। आगे सॉल्व करते हैं, ये आ गया 21x upon 20, 21x upon 20 Is equal to 20,000 और x का वैल्यू कितना आएगा, तो यहां से x कितना आया, तो 20,000, ये डिवाइड में है इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा और जो मल्टीप्लाई है वो डिवाइड में, इंटू 20 और अपॉन 21। तो यहां से x का वैल्यू सॉल्व करके आ रहा है 19047.61 रुपीज, मतलब हमारे पास सीपी आ गई पहली बफेलो की। चलिए अब दूसरे के लिए निकालते हैं। लेट सीपी भी, इस बार यहाँ पर वेरिएबल चेंज कर लो, y ले लेते हैं, ठीक है। तो लॉस है ना परसेंट में, तो लॉस आपको रुपीज में निकालना है, तो 10% मतलब 10/100 इंटू वाई चला गया। तो कुल मिलाकर कितने का लॉस हुआ आपको, आपको लॉस हुआ y/10 का। अब लॉस का फॉर्मूला क्या होता है, लॉस होता है सीपी माइनस SP। जैसे गेन होता है SP minus CP, ऐसे लॉस होता है सीपी माइनस SP। देखो सारी वैल्यूज पता है। लॉस कितना है y/10 का, सीपी ये तो हमने y late मानी है, माइनस SP question में हमने दी हुई है 20,000। चलिए इस 20,000 को उधर ले आते हैं, y/10 को उधर ले जाते हैं, तो 20,000 is equal to y minus y/10। LCM लीजिए, ये हो गया 10y minus का y, 20,000 ये इधर आ जाएगा, तो 20,000 into 10 is equal to 9y, 9 आ गया नीचे डिवाइड में, बस अब सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ से आपका टोटल y की वैल्यू आ रही है 22,222.22 पैसे। तो कुल मिला के टोटल आपके पास इसकी भी आगे सीपी, इसकी भी आगे सीपी। अब निकालते हैं टोटल सीपी, फिर निकालेंगे टोटल SP और चेक करेंगे फायदा हुआ या नुकसान। सबसे पहले क्या निकालें, टोटल SP निकालते हैं कि कुल मिलाकर कितने मैंने सेल किया गया। तो 20,000 प्लस 20,000, कुल मिलाकर 40,000 में दोनों बफेलोस को बेचा गया। लेकिन दोनों बफेलोस की सीपी भी तो आ गई है, तो चलिए टोटल सीपी भी निकाल लेते हैं। अभी चेक हो जाएगा कि हमें पूरे ट्रांजैक्शन में फायदा हुआ या नुकसान। ये लिखा है आपके पास 19047.61 प्लस 22,222.22, तो जरा जोड़ते हैं इसको, 41,269 रुपीज और 83 पैसा। तो कुल मिलाकर देखो, खरीदा आपने 41,269.83 में और बेचा 40,000 में, तो पक्की बात है नुकसान हो गया आपको इस बार। तो लॉस निकालिए, तो लॉस क्या होता है सीपी माइनस SP, तो 41269.83 माइनस का 40,000, तो कुल मिला कितना नुकसान हो गया 1269.83 रुपीज का। अब देख लेते हैं क्वेश्चन में हमसे फाइनल में फाइंड क्या करवा रहा है। हमसे कह रहा है फाइंड his overall gain और लॉस। इस बार परसेंटेज नहीं निकालना है, सिर्फ ओवरऑल गेन या लॉस निकालना है। तो ओवरऑल लॉस हो गया 1269.83 रुपीज का। ठीक है, क्वेश्चन फिनिश हुआ। अच्छा क्वेश्चन था। हमेशा सेपरेट दो कॉलम बना लीजिए और उस हिसाब से सीपीएसपी प्रॉफिट हुआ तो प्रॉफिट, लॉस हुआ तो लॉस निकालिए, आंसर आपका आ जाएगा। तो फाइनल आंसर आ गया। चलिए टर्न है क्वेश्चन नंबर 8 का, मैं बुक से पढ़ता हूँ अपने। कह रहा था price of a TV is 13,000, मतलब सीपी कॉस्ट प्राइस, आप चाहें तो उसे 13,000 रुपए में खरीद सकते हैं। आगे क्या कह रहा है, The sale tax charge on it at the rate of 12%। लेकिन इस 13,000 की टीवी पर आपको एक सेल टैक्स भी देना पड़ेगा जो एक्स्ट्रा सरकार को जमा होता है, और वो सेल टैक्स आपको कितना दिया हुआ है, 12%। तो सेल टैक्स है टोटल 12% का। तो ये 12% पहले आपको निकालते हैं रुपीज में, तो 12 अपॉन 100 इंटू CP। तो देखिए सेल टैक्स कितना आ गया जो आपको एक्स्ट्रा देना है, तो 12 इंटू 130 जो कि आएगा आपके पास 1560 रुपीज। मतलब टीवी की एक कॉस्ट और सेल टैक्स अगर आपको खरीदना है तो दोनों ही देने पड़ेंगे। तो टोटल सीपी कितना हो गया वो देख लेते हैं। 13,000 एक देना है आपको और 1560 रुपए एक देना है, तो 0 6 5 4 और 1, कुल मिला के 14,560 रुपए देने पड़ेंगे अगर टीवी आपको खरीदना है तो। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन में क्या मांगा है हमसे। हमसे कह रहा है find the amount that Vinod will have to pay to buy. जी हाँ, बस हमसे ये कहा है कि विनोद अगर टीवी खरीदेंगे तो कितने पैसे देने पड़ेंगे, तो उसे देने पड़ेंगे 14,560 रुपीज। Question finish. चलिए क्वेश्चन नंबर 9 का टर्न है, मैं अपनी बुक से पढ़ता हूँ। कह रहा है कि Aman bought a pair of skates on a sale where the discount was given 20%। मतलब स्केट्स खरीदे उसने पेयर, उसने अ पेयर ऑफ स्केट्स खरीदे जिसमें 20% का डिस्काउंट है। कह रहा है if the amount he pay is 1600, मतलब डिस्काउंट के बाद उसे टोटल 1600 रुपए देने पड़े। तो कह रहा है कि what is the mark price, मतलब एमआरपी कितना है, तो स्केट्स पर एक्चुअल में कितना दाम लिखा हुआ था। तो काफी आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखते हैं। Let the mark price of skates be rupees x, x रुपए का मान लो दाम है, कितने रुपए का डिस्काउंट मिल रहा है उसे। अब डिस्काउंट आपको यहाँ रुपीज में नहीं परसेंटेज में दिया हुआ 20% का, तो पहले इस 20% को रुपीज में चेंज करते हैं, कितना आएगा देखो 20% ऑफ the CP या एमपी, एक ही बात होता है। आपका डिस्काउंट सीपी या एमपी किसी भी निकल सकता है जो आपको दिया हुआ है, ठीक है। ये कट गया 5, तो आपको कुल मिलाकर कितना डिस्काउंट मिला, आपको मिला x upon 5 rupees का। तो सोचिए कुल कितने पे करे होंगे भाई, टोटल तो ये उसका एमआरपी है, उसमें इतना डिस्काउंट मिल गया, तो कितना आपने पे किया, तो आपने टोटल सीपी पे किया जितना उसका एमआरपी था माइनस आपको जितना डिस्काउंट मिला। तो कुल मिला के देखो कितना आंसर आ गया आपके पास। आपने कुल मिलाकर पे किया है इसको 4x upon 5, लेकिन जितना पे किया है वो तो क्वेश्चन में पहले से दे दिया 1600 रुपए। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये जो 4x upon 5 है ये एक्चुअल में किसके बराबर है, ये 1600 के बराबर है जो आपने पे किया है। बस x का वैल्यू निकालना है, तो 5 इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, 4 नीचे डिवाइड हो जाएगा, तो कुछ इस तरह से कैंसिल आउट हो गया। तो कुल मिलाकर जो मार्क्ड प्राइस था स्टेट्स पर वो 2000 रुपए था, और जिसके लिए आपको देने कितने पड़े, सिर्फ 1600 रुपए। तो what is the actual mark price on the states, that is equal to 2000 रुपए। चलिए टर्न है क्वेश्चन नंबर 10 का, मैं अपनी बुक से पढ़ता हूँ। कह रहा है कि I purchase a hair dryer for ₹5400 including 8% VAT। मतलब एक हेयर ड्रायर के लिए मैंने 5400 रुपीज दिए, जिसमें उसकी कॉस्ट और वैट 8% का मिला हुआ था, दोनों मिलाकर। कह रहा find the price before VAT was added. तो बताइए ओरिजिनल प्राइस कितना है आपके हेयर ड्रायर का। तो देखो जरा, लेट ओरिजिनल प्राइस, जिसको मार्क्ड प्राइस ही बोल सकते हो आप, ठीक है, मार्क प्राइस ऐसे भी लिख सकते हैं। मार्क प्राइस है x rupees, उस पे 8% का वैट गया। वैट होता है वैल्यू एडेड टैक्स जो सरकार को जाता है 8%, तो 8% ऑफ the mark price या सीपी, मैंने लास्ट क्वेश्चन आपको बताया भी था, ठीक है। तो कुल मिलाकर ये समझ लीजिए कि ये उसकी कॉस्ट थी, इतना चला गया सरकार को, तो कुल मिलाकर कितना गया, तो टोटल कितना हो गया उसका x plus 8x upon 100। मतलब ये टोटल पैसा वो है जो आपने पे किया होगा, और ये टोटल पैसा कितना है वो तो क्वेश्चन में गिवन है, वो दिया हुआ आपको 5400 रुपीज। तो वही अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपने भाई जो मार्क प्राइस वो दिया होगा, जो वैट वो दिया होगा, और कुल मिलाकर कितना दिया है आपने, आपने दिया है 5400 रुपीज। बस एलसीएम लेके सॉल्व करना है। 100 आ गया एलसीएम, तो आ गया 100x plus 8x is equal to 5400, तो 108x is equal to 5400 into 100, ये 108 नीचे आ जाएगा डिवाइड में, ये लीजिए। बस अब क्या करना है, इसे सॉल्व करना है मुझे। टोटल आपके पास आ रहा है Solution का 5000 रुपीज, मतलब जो ओरिजिनल मार्क प्राइस था हेयर ड्रायर का वो था 5000 रुपीज। क्वेश्चन फिनिश हुआ। चलिए बुक का लास्ट क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नंबर 11 पढ़ते हैं। An article was purchased for rupees 1239 including GST for 18%. Find the price of the article of the GST was added. ये क्वेश्चन नंबर 10 की तरह बिल्कुल सेम है, बस वहां पर वैट वर्ड था, यहाँ जीएसटी है। क्वेश्चन का लॉजिक बिल्कुल सेम है। पहले आप मार्क प्राइस को एक्स लेंगे, फिर जीएसटी जितना दिया हुआ है, जैसे आपने पीछे वैट निकाला था, जीएसटी जितना दिया हुआ है उसे पहले रुपीस में चेंज करके ऐड कर देंगे, और वो ऐड करके जो पैसा है वो टोटल है कितना, वो दिया हुआ है आपको 1239। बस जैसे आपने पिछले वाला क्वेश्चन निकाला था एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन निकालना है, ये पार्ट आप खुद करेंगे, ठीक है। तो चलिए अपनी वीडियो फिनिश करते हैं, हमारी एक्सरसाइज पूरी हो जाती है। आपका काम सिर्फ इसके अच्छे से प्रैक्टिस करना रह गया क्योंकि काफी अच्छे क्वेश्चन थे, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे इसकी नेक्स्ट एक्सरसाइज। वीडियो फिनिश करते हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो हमारे चैनल mathsculeas को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को भी हिट कर दें, जिससे आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।